हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है। तो राज्यपाल की जो नियुक्ति होती है ये होता है डायरेक्ट प्रेसिडेंट के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति राज्यपाल को नियुक्त करते हैं। इसके लिए दो रूल है, ये दो प्रकार से होते हैं। ये दो प्रकार कौन-कौन से हैं ये हम देखेंगे। पहला, पहला है कि किसी व्यक्ति को, ये एक व्यक्ति है, किसी भी व्यक्ति को, ये मान लीजिए ये व्यक्ति है एमपी का, मध्य प्रदेश का, ठीक है, ये मध्य प्रदेश है, ये महाराष्ट्र है, ये गुजरात है, तो इस व्यक्ति को राज्यपाल बनाने जाने वाले हैं। तो इस व्यक्ति को, ये है मध्य प्रदेश का, तो मध्य प्रदेश का राज्यपाल इनको नहीं बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश को छोड़ के जो भी राज्य बचे अलग-अलग, उनमें से किसी के भी राज्यपाल के लिए इनको नियुक्त किया जा सकता है। लेकिन वो चाहेंगे तो गुजरात के राज्यपाल भी उनको बनाया जा सकता है, महाराष्ट्र का राज्यपाल भी उनको बनाया जा सकता है, लेकिन एमपी का राज्यपाल उनको नहीं बनाया जा सकता क्योंकि वो खुद एमपी के हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट, किसी भी व्यक्ति को उस राज्य का राज्यपाल नहीं नियुक्त किया जाएगा जहां का वह निवासी है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट क्या है, मान लीजिए कि ये जो व्यक्ति है एमपी का है, इसे मान लीजिए महाराष्ट्र के राज्यपाल के लिए इनको नियुक्त कर लिया गया। इनको कहाँ के लिए? यहाँ के लिए, महाराष्ट्र के लिए इनको नियुक्त कर लिया गया। तो हमारा दूसरा पॉइंट क्या है कि महाराष्ट्र के लिए इनको नियुक्त किया गया तो महाराष्ट्र के एक सीएम होंगे, मुख्यमंत्री, सीएम, चीफ मिनिस्टर। तो ये जो चीफ मिनिस्टर है ना, इनसे विचार विमर्श किया जाएगा कि हम इस व्यक्ति को महाराष्ट्र का राज्यपाल बना रहे हैं, सही है या नहीं है, क्या है, क्या करना चाहिए, इनसे विचार विमर्श किया जाएगा इस संबंध में महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर से। मतलब कि उस व्यक्ति को जिस राज्य का राज्यपाल बनाया जा रहा है उस राज्य के जो चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री से, ये कौन है? मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री से विचार विमर्श किया जाएगा इस बारे में। ये था हमारा सेकंड पॉइंट। लेकिन ये जो सिस्टम था ना, सेकंड वाला पॉइंट, सेकंड वाला जो पॉइंट क्या था कि मुख्यमंत्री से विचार विमर्श किया जाएगा। ये प्रथा कब तक चली? ये प्रथा चली 1950 से लेकर के उन्नीस सौ सड़सठ में, 1950 से 1967 तक ये प्रथा चला। लेकिन 1967 के बाद क्या हुआ? 1967 के बाद, इसके बाद ये जो सेकंड वाला पॉइंट है ना कि सीएम से सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट जो था हमारा कि सीएम का मुख्यमंत्री से पूछा जाएगा, इनसे विचार विमर्श किया जाएगा, इस चीज़ को समाप्त कर दिया गया। सेकंड वाला पॉइंट को समाप्त कर दिया गया। फर्स्ट वाला पॉइंट तो है ही, ये जो सेकंड वाला पॉइंट है कि सीएम से पूछा जाएगा, विचार विमर्श किया जाएगा, उन्नीस सौ सड़सठ के बाद इस चीज़ को ख़त्म कर दिया गया। अब क्या होता है, अब मुख्यमंत्री के विचार विमर्श किए बिना, इनसे विचार विमर्श किए बिना राज्यपाल को नियुक्त कर लेते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति हो जाएगी, ठीक है। तो हमने इसमें क्या देखा, राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है। तो राज्यपाल की नियुक्ति सबसे पहले हम ये देखेंगे कि राष्ट्रपति करते हैं। ये किस तरीके से होती है, तो किसी भी व्यक्ति, किसी व्यक्ति को उस राज्य का राज्यपाल नहीं बनाया जाएगा, नियुक्त नहीं किया जाएगा जहाँ का वो निवासी है। ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट। और सेकंड पॉइंट हमारा क्या था कि राज्यपाल की नियुक्ति से पहले ना, ये जो मान लीजिए यहाँ के राज्यपाल बने या बनने वाले हैं, इनको डिसाइड कर लिया गया है कि इनको बनाने वाले हैं, तो यहाँ के राज्यपाल की जब नियुक्ति होगी उसके पहले इनके जो संबंधित मुख्यमंत्री है, इस राज्य के जो संबंधित मुख्यमंत्री हैं, इनसे विचार विमर्श किया जाएगा, विचार विमर्श किया जाएगा। और ये प्रथा कब चली थी? ये प्रथा चली थी उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ सड़सठ तक। उन्नीस सौ सड़सठ के बाद इस प्रथा को ख़त्म कर दिया गया। और उसके बाद क्या हुआ कि जब मुख्यमंत्री से विचार विमर्श करने का जो सिलसिला था उसको ख़त्म कर दिया गया और मुख्यमंत्री के विचार विमर्श किए बिना ही राज्यपाल, राज्यपाल की नियुक्ति हो जाने लगी। ये था हमारा राज्यपाल कैसे नियुक्त होते हैं। धन्यवाद।